हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं Pt Balralm Pandey, हाजिर हूं 23 December 2022 Aaj Ka Rashifal लेके। जानेंगे किन राशि वालों को आज बेहद सावधान रहने की जरूरत है और किन राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि चंद्रमा आज केतु के नक्षत्र में गोचर करेंगे। तो आइए जानते हैं। राशि के क्रम में बात करेंगे। सबसे पहली राशि मेष। मेष राशि के लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। आज जरूरत है सावधान रहने की, आज जरूरत है मन से पूरे ताकत के साथ हर काम को करने की। यदि आज कड़ी मेहनत करते हैं तो आज के दिन को बेहतर बनाया जा सकता है। बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज सामान्य रहने वाला है और स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन मेहनतपूर्ण, थोड़ा संघर्षपूर्ण रहेगा। और बात करें निवेश की, तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए और यदि करना ही चाहते हैं तो बहुत अच्छे से रिसर्च कर लें। भाग्य के भरोसे नहीं, आज कर्म के भरोसे रहना बहुत जरूरी है। और बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में कुछ कफजन्य तकलीफें, मौसम की बीमारियां हो सकती हैं, तो अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। यदि आज के दिन को बेहतर बनाना है तो मूल मंत्र यही रहेगा कि आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और मेहनत करने से पीछे ना हटें, तो आज के दिन को बेहतर बनाया जा सकता है। अब बात कर लेते हैं वृष राशि की। वृष राशि के लोगों के लिए भी आज बहुत अच्छा दिन नहीं कहा जाएगा। आज चंद्रमा आज के आज अष्टम भाव में गोचर करेंगे, जिससे कुछ पेट जन्य तकलीफें या गुप्त बीमारियां, या तो पहले से कोई बीमारी थी तो वो पुनः आपको तकलीफ दे सकती है। तो आज बेहद जरूरी है कि आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। और आज घर परिवार में भी लोगों से मतभेद होने की संभावना है, तो बहुत जरूरी है कि घर परिवार के लोगों से और हर जगह सभी लोगों से प्रेम भाव से रहें, जिससे दिन को बेहतर बनाया जा सके। बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज अच्छा नहीं कहा जाएगा। आज कुछ मतभेद होने की संभावना है। और स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन कुछ मानसिक टेंशन जैसी समस्याएं हो सकती हैं और आंख में दर्द जैसी संभावनाएं अधिक पढ़ाई करने से आंख में तकलीफें हो सकती हैं। और बात करें निवेश की, तो निवेश करने से आज बचना चाहिए और स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। तो आज के दिन को बेहतर बनाने के लिए मूल मंत्र यही रहेगा कि आज आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और घर में कलह का माहौल बनने से बचने के लिए आपको अपने वाणी में कंट्रोल रखना चाहिए। तो आज के दिन को बेहतर बनाया जा सकता है। अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लोगों के लिए आज का दिन अच्छा कहा जाएगा। आज आपको कई अवसर मिलने वाले हैं जिनसे आपका दिन पूरा सफलतापूर्ण बिताया जा सकता है। यदि आप कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। और दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन अच्छा रहने वाला है। लाइफ पार्टनर, लव पार्टनर का सहयोग प्राप्त होने वाला है। तो आज अपने पार्टनर का पूर्ण सम्मान करें और अपने पार्टनर की सहयोग ले लें, सलाह ले लें और हर काम को करें तो आपको और भी अधिक सफलताएं प्राप्त होंगी। स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन सफलतादायक रहेगा और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी कोई खास समस्या तो नहीं है, बस थोड़ा मानसिक टेंशन होने की संभावना हो सकती है, तो मानसिक टेंशन से बचें। और विशेष बात ये ध्यान में रखें कि अपने विपरीत का पूर्ण सम्मान करें। यदि अपने विपरीत का अपमान करते हैं तो बना हुआ दिन बिगड़ सकता है। और बात करें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लोगों के लिए बेहद सावधान रहने की जरूरत है। किसी से बात विवाद करने से आज आपको बचना चाहिए, क्योंकि आज चंद्रमा आपके ऋण भाव में विचरण करने वाले हैं, तो आज किसी से देन लेन करना भी आज बहुत अच्छा नहीं रहेगा। आज देन लेन करने से पैसा फंस सकता है। और आज अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना बेहद जरूरी है, क्योंकि आज कुछ पेटजन्य तकलीफें या अपच जैसी स्थिति बन सकती है, तो अपने खान पान में नियंत्रण रखें। और बात करें वही स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट को सफलता तो प्राप्त होगी, परंतु मेहनत अधिक करना पड़ेगा। और आज कुछ नींद से संबंधित समस्याएं या सर दर्द जैसी समस्याएं बन सकती हैं। यात्रा करना भी आज बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। यात्रा में कुछ चोट चपेट लगने की संभावना है, तो यात्रा करना आज के लिए बहुत सही नहीं कहा जाएगा। बात करें निवेश की, तो निवेश करने से भी आज आपको बचना चाहिए। तो मूल मंत्र यही रहेगा आज के लिए कि आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और किसी से लेन देन ना करें और विवाद ना करें, अपने वाणी में कंट्रोल रखें। ज़्यादा बेहतर तो ये है कि जो आप पहले से काम करते आ रहे हैं उन्हें ही करने की कोशिश करें, उनको ज़्यादा बेहतर ढंग से करने की कोशिश करें, तो दिन को अच्छा बनाया जा सकता है। अब बात कर लेते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि के लोगों के लिए आज का दिन आकस्मिक धन लाभ लाने वाला है। आज आपको आकस्मिक अर्थात कल की मेहनत आज आपको फल देने वाली है।
और स्टूडेंट की बात करें तो स्टूडेंट को भी आज सफलता मिलने वाली है और खासकर यदि आप मैनेजमेंट फील्ड या बैंकिंग सेक्टर या कोई मैनेजमेंट से संबंधित कोई भी पढ़ाई कर रहे हैं तो उसमें आपको विशेष सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। और यदि आपका बैंकिंग सेक्टर से या फाइनेंस से संबंधित कोई काम रुका हुआ था या टेक्निकल कोई चीज़ें थी जिसकी वजह से काम रुका हुआ था <clears throat> तो उन्हें आप कर सकते हैं, उनमें सफलताएं आपको प्राप्त होने वाली है। बात करें दाम्पत्य जीवन की तो दाम्पत्य जीवन आज सुखमय रहने वाला है और स्टूडेंट को भी जैसे हमने बता ही दिया कि विशेष सफलताएं प्राप्त होने वाली है। और बात करें वहीं स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में कोई खास समस्या नहीं रहने वाली है। निवेश भी आप कर सकते हैं, परंतु किसी जानकार व्यक्ति की सलाह ले लें और इसके बाद ही निवेश करें। बाकी पूरा दिन अच्छा है, बस आपको अपने से बड़ों का अपमान नहीं करना है। और आज कुछ संतान पक्ष से भी, संतान पक्ष से कोई खुशखबरी या संतान को कोई विशेष लाभ प्राप्त होने के भी आसार हैं। बस अपने से बड़ों का सम्मान करें, बाकी दिन में कोई खास समस्याएं नहीं दिखाई दे रही। कन्या राशि, कन्या राशि के लोगों के लिए आज का दिन बेहद लाभदायक रहने वाला है। आज आपको सरकारी अधिकारियों का सपोर्ट मिलने वाला है, तो जो भी सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए काम आपके रुके हुए हों उन्हें आज आप कर सकते हैं। आज आपके कार्यशैली की वजह से आज आपका परफॉर्मेंस देख के लोग चौंकने वाले हैं, प्रभावित होने वाले हैं, क्योंकि आज आप हर काम को बड़ी समझदारी और बड़ी कुशलता के साथ कर सकेंगे। आज कोई गाड़ी वाहन लेना चाहते हो या प्रॉपर्टी संबंधित कोई काम आप करना चाहते हो तो उन्हें आज कर सकते हैं। और खासकर यदि कोई छोटी यात्रा करना हो आसपास में कहीं तो वो भी आज आपके लिए लाभदायक रहेगी। और बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज सुखमय रहने वाला है और स्टूडेंट को भी आज सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में कोई खास समस्या तो नहीं है, परंतु मौसम से संबंधित कोई तकलीफें हो सकती हैं, तो थोड़ा स्वास्थ्य का अपने ध्यान रखें और निवेश भी आप कर सकते हैं। तो आज का दिन कहा जाए तो बहुत अच्छा रहने वाला है। बस आपको अपने थोड़ा स्वास्थ्य का ध्यान रखना है और हर काम को अपने माता-पिता के आशीर्वाद के साथ ही, माता-पिता का आशीर्वाद लेने के बाद हर काम को करें तो आज के दिन को बहुत अच्छा बनाया जा सकता है। तुला राशि, तुला राशि के लोगों के लिए आज का दिन सफलतादायक रहेगा। आज भाग्य आपके साथ है, तो जो भी ऐसे काम हो जिन्हें लग रहा हो कि मैं नहीं कर पाऊंगा, करना असंभव जैसा लग रहा हो, आप बहुत प्रयत्न कर रहे हो फिर भी सफलता अभी तक ना मिली हो, तो उन्हें आज आप कर सकते हैं, क्योंकि भाग्य आपके साथ है और मेहनत करेंगे तो आप हर काम में सफल हो सकते हैं और आज आपके अंदर पूरा दिन एनर्जी भी रहेगी, जिससे हर काम को आप बड़ी शीघ्रता से कर सकेंगे। बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज सुखमय रहने वाला है। बस दिन के पूर्वार्ध में थोड़ा कुछ अनबन जैसी स्थिति पैदा हो सकती है, तो आपको अपने वाणी में कंट्रोल रखना चाहिए, परंतु दिन के उत्तरार्ध आते आते सभी समस्याओं का समाधान आपको मिल जाएगा। और बात करें स्टूडेंट की, तो ये स्टूडेंट को भी आज सफलता मिलने वाली है और स्वास्थ्य में बहुत कोई खास समस्या नहीं है। बात करें निवेश की, तो निवेश करना आज आपके लिए लाभदायक रहेगा, परंतु रिसर्च करने के बाद ही हमेशा निवेश करना ज़्यादा बेहतर होता है। तो आज का दिन पूरा अच्छा है। बस मूल मंत्र यही रहेगा कि थोड़ा अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और अपने पार्टनर का, अपने बिजनेस पार्टनर का सहयोग ले लें और उसके बाद काम करें। बस जोश में आके होश को नहीं खोना है, तो आज का दिन पूरा बेहतर बनाया जा सकता है। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि के लोगों के लिए आज घर में खुशी का माहौल रहेगा। आज घर परिवार के सदस्यों का सहयोग प्राप्त होने वाला है। आज यदि किसी से आप बहुत समय से मिलना चाहते थे या मीटिंग आदि किसी विषय में, किसी प्रोजेक्ट के बारे में करना चाहते थे, तो उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा कहा जा सकता है। और आज विशेष रूप से कोई बैंकिंग से संबंधित कोई काम हो उसे भी आप कर सकते हैं, या पैतृक संपत्ति से संबंधित कोई काम रुका हुआ हो, मामले उलझे हुए हों, तो वो आज सुलझते हुए दिखाई देंगे। बात करें वही दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज सुखमय रहने वाला है और स्टूडेंट को भी आज मनचाही सफलताएं प्राप्त होने वाली है। बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में कोई खास समस्या तो नहीं है, परंतु थोड़ा शरीर में दर्द जैसी संभावनाएं बन सकती हैं। और वही निवेश आप बिल्कुल कर सकते हैं। निवेश करना आज के लिए बहुत लाभदायक रहने वाला है और खासकर जो पुराने निवेश आपके किए हुए हैं उनसे विशेष लाभ प्राप्त हो सकता है। तो आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण और सफलतादायक रहेगा। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि किसी को बिना मांगी हुई सलाह नहीं देना है, क्योंकि बिना मांगी हुई सलाह देने से आपको नुकसान पहुंचने की संभावना है। बाकी कोई खास समस्या नहीं रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं धनुराशि की। तो धनुराशि के लोगों के लिए भी आज का दिन अच्छा कहा जाएगा। आज आपको व्यापारिक क्षेत्र में विशेष सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। और वहीं दाम्पत्य जीवन की बात करें तो आज दाम्पत्य जीवन से कोई उपहार भी आपको प्राप्त हो सकता है और लाइफ पार्टनर का पूरा सहयोग प्राप्त होगा।
और वहीं आप यदि किसी को प्रपोज करना चाहते थे या किसी रिश्ते की नई शुरुआत करना चाहते थे तो उसके लिए भी आज का दिन बेहतर कहा जाएगा। वहीं स्टूडेंट के लिए आज का दिन सफलताएं तो प्राप्त होंगी, परंतु संघर्ष अधिक करना पड़ेगा, मेहनत अधिक करना पड़ेगा और अपने चरित्र का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। आपको अपने विपरीत के प्रति सम्मान रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि आज यदि आप अपने विपरीत का सम्मान नहीं करते हैं तो इससे आपके बने हुए काम बहुत अच्छा दिन आपके हाथ से निकल सकता है। वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य आज बेहतर रहेगा और निवेश भी आप कर सकते हैं। तो आज के दिन ओवरऑल बेहतर रहने वाला है, बस आपको अपने विपरीत का सम्मान करना है तो आज के दिन को बहुत अच्छा बनाया जा सकता है। मकर राशि, मकर राशि के लोगों के लिए आज का दिन मिला जुला रहने वाला है। आज इस बात का ध्यान रखना है कि अपने राज अपने तक ही रखना है, अपनी बातें अपनी प्लानिंग किसी के साथ शेयर करना लाभदायक नहीं बल्कि नुकसानदायक रहने वाला है। आज अपने मित्रों से सावधान रहने की जरूरत है। आज बहुत जरूरी है कि जो भी आप काम कर रहे हो वो गुप्त तरीके से करें। और वही बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज मिला जुला रहेगा और स्टूडेंट को भी आज 50-50 सफलताएं मिल सकती हैं। जितनी मेहनत उतनी सफलताएं प्राप्त होने वाले हैं। वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य का बेहद ध्यान रखने की जरूरत है। आज कुछ सीने में दर्द जैसी समस्याएं या गुप्त रोग संबंधित तकलीफें या तो जोड़ों में दर्द हो सकता है, तो स्वास्थ्य का आज विशेष रूप से ध्यान रखें और निवेश कर सकते हैं, परंतु किसी जानकार व्यक्ति की सलाह ले लें या बहुत अच्छे से रिसर्च कर लें और इसके बाद ही निवेश करें। तो आज का पूरा दिन बेहतर है। मूल मंत्र यही रहेगा कि आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और अपनी बातें गुप्त रखें, तो आज के दिन को बहुत अच्छा बनाया जा सकता है। कुंभ राशि, कुंभ राशि के लोगों के लिए आज आकस्मिक धन प्राप्त होने के मौके आ सकते हैं। आज आपको ऐसी स्थिति बन सकती है कि आप जो कल प्रोजेक्ट आपने शुरू किया था, मतलब बहुत समय पहले आपने कोई प्रोजेक्ट या कोई काम के बारे में आपने मेहनत की थी, तो उसका रिजल्ट आज मिलने वाला है। तो आज का दिन बेहद लाभदायक हो सकता है। और वही बात करें दाम्पत्य जीवन की, दाम्पत्य जीवन सुखमय रहने वाला है, परंतु दिन के उत्तरार्ध में थोड़ी कड़वाहट जैसी समस्याएं बन सकती हैं, तो अपने पार्टनर का सम्मान करें। और स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन सफलतादायक रहेगा, खासकर यदि आप मैनेजमेंट फील्ड या बैंकिंग सेक्टर से हैं तो आपको सफलताएं प्राप्त होंगी।
और वहीं आपका कोई काम रुका हुआ था वो भी आज बनता हुआ दिखाई देगा और निवेश भी आप कर सकते हैं, परंतु सावधानी के साथ निवेश करें। बस आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि ऑनलाइन फ्रॉडिंग से बचना होगा। जो भी काम यदि आप कोई काम ऑनलाइन करते हैं उनसे सावधान रहने की ज़रूरत होगी। और स्वास्थ्य बेहतर रहने वाला, स्वास्थ्य में भी कोई समस्याएं नहीं दिखाई दे रही हैं। तो आज का दिन बहुत अच्छा है, बस ऑनलाइन फ्रॉडिंग से बचने की ज़रूरत होगी और दिन को बेहद सावधान तरीके से बिताने की ज़रूरत है। बाकी खास समस्याएं नहीं रहने वाली हैं। अब बात कर लेते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लोगों के लिए बहुत अच्छा दिन नहीं कहा जाएगा। आज आपको सरकारी अधिकारियों से बच के रहने की ज़रूरत है और हर काम को सही तरीके से करने की ज़रूरत है। शॉर्टकट अपनाएं, ये आपके लिए बहुत अच्छा नहीं बल्कि आप फंस सकते हैं। तो आज शॉर्टकट नहीं, लॉन्ग तरीके से अर्थात सही तरीके से हर काम को करें तो ज़्यादा बेहतर रहने वाला है। वही बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज सुखमय नहीं कहा जाएगा। आज कुछ वाद विवाद, मनमुटाव जैसी स्थितियां पैदा हो सकती हैं। स्टूडेंट को भी आज अधिक मेहनत करने पर सफलताएं प्राप्त होंगी। यदि आप मेहनत अधिक करते हैं तो सफलताएं प्राप्त हो सकती हैं। वही बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। आज कुछ पैर में तकलीफें आ सकती हैं या पैर में कहीं ज्वाइंट में कुछ तकलीफें आ सकती हैं, तो स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। और वही बात करें निवेश की, तो निवेश करने से आज बचना चाहिए। परंतु यदि आप अच्छे से रिसर्च करते हैं, किसी जानकार व्यक्ति की सलाह लेते हैं, तो निवेश आप कर सकते हैं। तो आज का दिन कहा जाए तो मीन राशि वालों के लिए मिला जुला कहा जा सकता है। बहुत अच्छा तो नहीं, परंतु यदि आप सही तरीके से चलते हैं, गलत रास्ते नहीं अपनाते हैं, तो आज के दिन को बेहतर बनाया जा सकता है। तो दर्शकों, ये रहा मेष राशि से मीन राशि तक का आज का राशिफल। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हरि ओम।